Hello everyone, welcome to pharmacy class. This is me Vishal here and today we will understand that is stability of emulsion. बहुत ही क्रूशियल पार्ट है Emulsion का। जब हम बात करते हैं stability of emulsion, स्टेबिलिटी मतलब ये होता है कि एक Emulsion कैसे स्थिर होगा, मतलब लॉन्ग सम टाइम तक जब वो सेल्फ लाइफ है उसकी तो वो गड़बड़ ना हो। तो स्टेबिलिटी का यदि हम अपोजिट देखें तो प्रॉब्लम, यदि उसमें जो होने वाली प्रॉब्लम ना हो तो वो Emulsion आपका स्टेबल रहेगा। तो क्वेश्चन आपको डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि stability of emulsion को एक्सप्लेन करिए, या तो प्रॉब्लम इन Emulsion या Emulsion सिस्टम में कौन-कौन सी प्रॉब्लम है और उन प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए या उनको सॉल्व करने के लिए, इन समस्याओं को सॉल्व करने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रॉब्लम क्या होती है Emulsion में। उससे पहले हम ये जानें कि एक Emulsion को जब हम देखते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं जिससे कि आपको बाकी के जो स्टेबिलिटी या प्रॉब्लम के पॉइंट है वो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले जब हम Emulsion की बात करते हैं तो हमने पहले कुछ वीडियोस में Emulsion क्या होता है इसको समझा है, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो उससे आप और डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखें तो Emulsion में एक होता है इंटरनल फेज और एक होता है एक्सटर्नल फेज। तो Emulsion में दो फेज होते हैं, मतलब बायफेजिक सिस्टम है, इसलिए हम इसको बायफेजिक सिस्टम कहते हैं। अब ये फेज कैसे होता है, कै-, कौन सा होता है, एक होता है ऑयल और एक, एक होता है वाटर। अब ये ऑयल और वाटर आपस में इम-, इमिसिबल हैं या मिसिबल नहीं होते, मिक्स नहीं होते हैं। तो इनको मिलाने के लिए, इनको मिक्स करने के लिए, एक करने के लिए हमारे पास में एक एजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं इमल्सीफाइंग एजेंट। तो ये तीन चीज़ों को हमको ध्यान में रखना जरूरी है जब हम Emulsion की, चाहे Emulsion के बारे में बता रहे हों, चाहे उसका फॉर्मुलेशन बता रहे हों, चाहे उसकी प्रिपरेशन बता रहे हों। अब बात आती है स्टेबिलिटी और प्रॉब्लम की। तो अब कौन-कौन सी इसमें प्रॉब्लम आती हैं, आप एग्जाम में कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स के बारे में बताएंगे। तो पहला तो हो गया क्रैकिंग, फिर दूसरा creaming, तीसरा हम बात करें तो Phase Inversion, और चौथा आपका है coalescence, and fifth one is flocculation. तो ये पांच प्रॉब्लम हैं जिनको आप, आ, एक्सप्लेन करोगे तो अच्छा रहेगा। कई बार ये अलग से शॉर्ट नोट में आ जाता है या तो Emulsion के जो, आ, बड़ा क्वेश्चन बनता है उसमें एड ऑन होके आ जाता है। तो ध्यान में रखना इसको और अच्छे से याद करना, बहुत ईजी तरीके से हम समझेंगे। सबसे पहले तो आपको जब स्टेबिलिटी आपको बताना है तो एक स्टेबल Emulsion में these problem should not be, क्या स्टेबल Emulsion में क्रैकिंग, creaming और Phase Inversion, coalescence और Flocculation जैसी चीज़ें नहीं होना चाहिए ड्यूरिंग द सेल्फ लाइफ। अब यदि हम बात करते हैं creaming की, या सॉरी क्रैकिंग, या तो जिसको हम ऑल्सो we called Breaking of emulsion. तो क्वेश्चन सिंपल भी पूछ लिया जाता है कि आपका क्रैकिंग और ब्रेकिंग ऑफ emulsion से क्या समझते हैं आप। तो क्रैकिंग और ब्रेकिंग का मतलब ये होता है जैसे कि आपका इंटरनल फेज है और एक्सटर्नल फेज है। अभी आपका emulsion एक स्टेबल फॉर्म में दिख रहा है क्योंकि आपके जो इंटरनल फेज है वो अलग है और जो एक्सटर्नल फेज है वो अलग है, और एक तरीके से emulsion आपका जो डिस्पर्स्ड फेज है और कॉन्टिन्यूस फेज है प्रॉपर तरीके से मैनेज्ड है। अभी क्या होगा, यदि आपका ऑयल फेज अलग हो जाता है और वाटर फेज अलग हो जाता है, मतलब एक लेयर अलग हो गई, एक लेयर अलग हो गई, तो इस तरीके से separation of emulsion into two layers is called the cracking और ब्रेकिंग। तो ब्रेकिंग समझ में आया, यहाँ पर एक इंटरनल फेज है और यहाँ पर ये एक एक्सटर्नल फेज है। यदि ये दोनों फेज अलग-अलग हो जाते हैं तो इसी इस तरीके की प्रॉब्लम को हम कहते हैं क्रैकिंग और ब्रेकिंग। और यदि आपका emulsion क्रैक या ब्रेक हो जाता तो उसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये this is the one issue. इसको हम समझेंगे कि ये किस तरीके से होता है। जैसे हम बात करें कि क्रैकिंग और ब्रेकिंग किन किन कारणों से हो सकती है, तो चाहे तो आप, आ, पेन से अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। तो पहला तो रीज़न यदि हम बात करें तो इमल्सीफाइंग एजेंट, यदि आपका जो भी हमको emulsion बनाना है, जैसे कि हमने टाइप ऑफ emulsion में पढ़ा ऑयल इन वाटर और water in oil type of emulsion, तो अलग-अलग टाइप ऑफ emulsion के लिए अलग-अलग इमल्सीफाइंग एजेंट हम यूज़ करते हैं। यदि सिलेक्शन ऑफ इमल्सीफाइंग एजेंट गलत हो गया तो there would be this problem of cracking. फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका solvent, common solvent. Common solvent की बात करें तो कॉमन सॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, जैसे आपने, हमने देखा कि जो आपका, अ, जो इमल्सीफाइंग एजेंट है जो इनको सेपरेट करके रखता है और आपका किसी भी एक फेज का वो सॉल्वेंट मैच हो गया जिसमें कि वो दोनों डिसॉल्व हो जाते हैं, तब के केस में भी आपका फेज सेपरेशन हो सकता है। फिर हम बात करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ के कारण भी हो सकता है कि ये चीज़ें आपकी हो जाए। कि आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करेंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो आपका इमल्सीफाइंग एजेंट है उसको कई बार डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो storage is very important part of this. Now next we will discuss the second problem is, is that creaming. तो creaming is what, how will you define in emulsion? Creaming is the upward movement of the dispersed phase. जो डिस्पर्स्ड फेज है उसका अपवर्ड मूवमेंट होता है आपका creaming. तो ये this is the problem in emulsion. Creaming naturally भी होगी, लेकिन यदि बहुत ज़्यादा होती है creaming तो this becomes the problem and this affect the stability of emulsion. ये emulsion की स्टेबिलिटी को अफेक्ट करती है। तो एग्जाम में किस तरीके से एक्सप्लेन करना है, creaming is the second point of related to the stability of emulsion. What is the meaning of, uh, creaming? That is upward movement of dispersed phase. मतलब जो इसमें जो इंटरनल फेज है उसका अपवर्ड मूवमेंट होना, ऊपर की ओर गति करना is called the creaming and this may cause the instability of emulsion और ultimately will lead to the cracking और ब्रेकिंग इससे हो सकती है।
अब ये Emulsion हो गया वाटर इन ऑयल और वाइस वर्सा। अब ये भी जस्ट अपोजिट भी हो सकता है। तो जो हम Emulsion बनाना चाह रहे हो वो Emulsion ना बन के दूसरा Emulsion बन जाए। और Phase Inversion का रीज़न क्या होता है, कारण क्या होता है, हम जब Emulsion बनाते हैं तो आपने स्टार्टिंग में प्रिपरेशन मेथड और प्रिपरेशन में देखा था कि उनका एक फेज रेशियो होता है, फेज वॉल्यूम रेशियो, कि ऑयली फेज, एक्वस फेज, इनका रेशियो कितना है और जो इमल्सीफाइंग एजेंट है उनका एक, एक डेफिनेट रेशियो होता है, उस रेशियो में हमको बनाना होता है। तो यदि वो फेज वॉल्यूम रेशियो में कोई चेंज आता है तो आपका जो Emulsion जो है Phase Inversion हो सकता है, वो आपका चेंज हो सकता है। और दूसरा, प्रॉपर इमल्सीफाइंग एजेंट का यूज ना करें तब भी हम हो सकता है। ये जो मैंने पॉइंट्स बनाए आप नोट डाउन कर सकते हैं, you can write, uh, the reason behind this problem. Now the fourth one is coalescence. Coalescence means what? How will you define? Fourth one is coalescence. Coalescence is what? जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये ड्रॉपलेट है, एक ड्रॉपलेट है, तो coalescence is the जो आपका क्या है, स्मॉल ग्लोब्यूल जो होते हैं वो मर्ज हो जाते हैं और मर्ज होकर जो है फॉर्म the bigger globule, वो मर्ज होकर एक बड़ा ग्लोब्यूल बना लेते हैं। तो this process is called the coalescence. अब बड़े ग्लोब्यूल बनाने से प्रॉब्लम क्या है, स्टेबिलिटी कैसे इफेक्ट होगी। अभी स्टेबिलिटी कैसे इफेक्ट होगी, जैसे कि यदि हम बात करें ये ग्लोब्यूल है, ये अलग-अलग हैं, डिस्पर्स्ड हैं और इनमें इमल्सीफाइंग एजेंट की एक लेयर बनी हुई है। जब ग्लोब्यूल बड़ा होगा तो that will, जो आपकी प्रोसेस ऑफ creaming है वो बढ़ जाएगी और चांसेस ऑफ क्रैकिंग और ब्रेकिंग Emulsion, ओवरऑल सभी जो आपकी स्टेबिलिटीज इशू देखेंगे तो उसमें एट लास्ट आपका Emulsion क्रैक और ब्रेक हो सकता है। तो क्रैकिंग और ब्रेकिंग जो है Emulsion में एट लास्ट जो अल्टीमेटली Emulsion को अनस्टेबल बना देगा। तो, अ, coalescence क्या है, कैसे डिफाइन करेंगे? This is the fourth one uh, problem in the emulsion stability. And small globule, जो छोटे-छोटे ग्लोब्यूल हैं डिस्पर्स्ड फेज के, दे कंबाइन टुगेदर और वो क्या होते हैं, मर्ज होकर एक बड़ा ग्लोब्यूल बना लेते हैं, लार्ज साइज का ग्लोब्यूल बना लेते हैं। So this process of getting merge to the small globules and formation of large globule is called the coalescence. This is another reason.
Now the last one is the flocculation. Flocculation is another pro problem in the formulation of, uh, emulsion or problem in emulsion. So what is flo-, flocculation? Flocculation का मतलब ये होता है, यहाँ पर आपका क्या हो रहा था, coalescence में पार्टिकल्स एग्रीगेट होकर बड़े ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट हो जा रहे थे। Flocculation में पार्टिकल्स फ्लॉक्स में ही रहते हैं। फ्लॉक्स में मतलब एक बंच बना लेते हैं, ग्रुप बना लेते हैं, जिसको हम बोलते हैं लूज एग्रीगेट। अब ये एग्रीगेट क्या होगा, this will enhance the chances of creaming. ये creaming की प्रोसेस को बढ़ा देगा और creaming ज़्यादा होने के कारण ये पार्टिकल्स जो है इंटरनल फेज जो है उसका आपस में कंबाइन होगा और ultimately will lead to the cracking. So these are the problems you have to explain. You can explain by making this diagram also और by writing the theories. So it is the easy technique and diagrammatic technique for explaining the stability of emulsion. So, uh, what is, uh, now let's revise. Cracking or breaking of emulsion, this is the first one. Second one is phase, uh, sorry, second one is creaming. Third one is phase inversion, coalescence and flocculations. What are these? These are the stability of emulsion related problem that will make the emulsion unstable. Now uh, let's discuss the another point of this, overcome. How we can overcome this problem. हम इस प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम कर सकते हैं of this what we can say the stability related issue. तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, you can explain. First point is the selection of proper emulsifying agent. Selection of proper emulsifying agent, ठीक, selection of proper emulsifying agent. जो आपका इमल्सीफाइंग एजेंट है जो हम यूज कर रहे हैं, यदि वो गड़बड़ सिलेक्ट हो गया तो उसके कारण हो सकता है। तो प्रॉब्लम को हम ओवरकम कैसे कर सकते हैं, by selecting a proper emulsifying agent. Second, यदि हम बात करें, आप हम इस प्रॉब्लम को, अ, एक और तरीके से, प्रॉपर सॉल्वेंट, जो आपका सॉल्वेंट सिस्टम हो that should not be common, common नहीं होना चाहिए, the common solvent should not be there. तो सॉल्वेंट क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, कॉमन ना हो फॉर बोथ द फेज। आपका ऑयल फेज और आपका लिक-, जो आपका एक्वस फेज हो, दोनों के लिए कॉमन नहीं होना चाहिए। This is the second. फिर हम नेक्स्ट बात करें proper storage. Proper storage will eliminate और, uh, prohibit the chance of growth of micro organism. यदि प्रॉपर उसका स्टोरेज होगा जो आपका Emulsion है, तो वो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को नहीं होने देगा। This is also one, uh, what we can say the, uh, remedy और हमारे पास में जिससे हम इस प्रॉब्लम को ओवरकम कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट हम यदि बात करें टेम्परेचर, यदि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा, high temperature will lead to the creaming, high temperature will lead to the creaming. और यदि टेम्परेचर हम बहुत ज़्यादा लो करेंगे, less temperature will lead to the freezing because it contain the water. ये वाटर को अपने में कंटेन रखता है तो उसके कारण फ्रीजिंग होगी, जिसके कारण भी आपका Emulsion में स्टेबिलिटी आएगी। तो ऑप्टिमम टेम्परेचर कूल प्लेस में हमको स्टोरेज करना है आपका। This is one. Fourth one. Now fifth one is what, इन पॉइंट्स को आप लोग नोट डाउन कर लें, इनको आपको एक्सप्लेन करना है व्हेन यू आर राइटिंग। आप जो है इसको पूरा एक्सप्लेन करने के बाद में, क्योंकि कई बार कई सारे क्वेश्चंस में मैंने जब आप लास्ट पास्ट ईयर के कुछ क्वेश्चंस को देखा तो उनमें ये पूछा जाता है कि इन प्रॉब्लम को आप कैसे ओवरकम करेंगे, कैसे ठीक करेंगे, तो ये पॉइंट्स आपको बताने पड़ेंगे। तो first, selection of proper emulsifying agent. Second, solvent should not be common for both the phase. आपके इंटरनल फेज एक्सटर्नल फेज के लिए कॉमन सॉल्वेंट नहीं होना चाहिए। फिर थर्ड हम बात करते हैं आपका दैट इज टेम्परेचर, और इसके पहले हमने डिस्कस किया था that was the micro organism, जो आपका प्रॉपर स्टोरेज, प्रॉपर हाँ proper storage that is micro organism growth कर सकते हैं। Fourth one is temperature. Now fifth, we if we will talk about the radius, radius of internal phase. Internal phase की जो आपका रेडियस है, रेडियस मतलब उसका जो साइज है, साइज ऑफ इंटरनल फेज क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो this is also one important. यदि साइज ज़्यादा बड़ा होगा तो चांसेस ऑफ creaming ज़्यादा होंगे। Sixth one is density difference. Density difference, density difference should be minimum, मतलब कम से कम डेंसिटी डिफरेंस होना चाहिए किनके बीच में, जो आपका इंटरनल फेज है और एक्सटर्नल फेज है उनके बीच में डेंसिटी डिफरेंस कम होना चाहिए। डेंसिटी डिफरेंस को कैसे समझें, मान के चलो यदि हम एक पार्टिकल्स पत्थर को लेके पानी में डालेंगे तो क्या होगा, पानी में वो डिप कर जाएगा। उसी की जगह यदि हम थर्माकोल को पानी में डालेंगे तो वो उसके ऊपर रहेगा। तो ये डेंसिटी डिफरेंस के कारण है कि एक चीज़ उसके अंदर चली गई और एक चीज़ ऊपर ही है। तो यहाँ पर डेंसिटी डिफरेंस यदि कम रहेगा तो आपका सिस्टम जो है स्टेबल सिस्टम बनाएगा। So density difference should be minimum. And seventh is the viscosity. Viscosity of emulsion will also decides the stability of emulsion. So viscosity should be optimum. Viscosity कैसा होना चाहिए, ऑप्टिमम होना चाहिए। लेस विस्कस होगा तो चांसेस ऑफ क्रीम, creaming जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, चांसेस ऑफ creaming बढ़ जाएंगे। और यदि ज़्यादा विस्कस होगा तो पार्टिकल्स को उसका जो आपकी प्रिपरेशन है उसको उससे निकालना ही डिफिकल्ट हो जाएगा, मतलब उसका एडमिनिस्ट्रेशन और application will become the difficult. So these all were the points related to the stability of emulsion. तो एग्जाम में आपको पूछा जाएगा तो इस तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले आप देखेंगे तो Emulsion को आप एक्सप्लेन करें कि Emulsion ये सिस्टम होता है और इनमें आपका cracking, breaking, creaming, phase inversion और आपका coalescence और आपका last flocculations, these are the stabilities issue और इनको ओवरकम कैसे कर सकते हैं, इन चीज़ों को हमको बताना है। Thank you very much and all the best for your exam.